कभी आपने ये सोचा है कि थोर अपने हैमर को किते दिरूर से बुला सकता है अगर आपने कभी ऐसा नई सोचा तो हम बताते हैं ऐसे M.C.O. में कभी हुआ नहीं है बाट कोमिक बुक में बर हो चुका है जिसमें थोर सभी लोकों को पार कर देता है और थोर वहां से अपने मियोनियर को बुलाता है और उसका मियोनियर कुछ टैम में वहां भी पोच जाता है जब थोर हैमर को बुलाता है तो उसके आगे बहुत सारे प्लैनेट थे लेकिन म्योनियर सभी प्लैनेट को डिश्ट्रोई करता हुआ थोर के पास आ जाता है मतलब कि हैमर गिलैक्सी में भी होगा तब भी वो थोर के पास वापिस आ जाएगा यानि हैमर को बुलाने कोई लिमिट नहीं है और अगर म्योनियर के बीच में कोई आता भी है तो वो उसको डिश्ट्रोई करके थोर के पास वापिस आ जाएगा ऐसा ही कोमिक बुक में एक इंसिडेंस हुआ है एक बार हैमर को ऐसे कमरे में रखा गया जिसकी दिवार ये वाइबरेनियम से बनी थी लेकिन वो साला वाइबरेनियम की दिवार को तोड़ कर थोर के पास वापिस आ गया मतलब कि हैमर को थोर के पास आने से कोई नहीं रोख सकता लेकिन कोमिक बुक में इसका भी इलाज है थोर के हैमर को बस एकी चीज रोख सकती है और वो है गोड़ फ्लेश का पिंजरा अगर हम इसमें मियोनियर को रखे दो उसकी सारी पाउर खतम हो जाएगी जिससे वो थोर के पास भी नहीं जा सकता बाइद वेश टोपिक पे आपकी क्या राय है वो कमेंट जरू करें और ऐसी मोर वीडियोस के लिए में चैनल सब्सक्राइब कर लेना